आज की इस वीडियो में हम व्हील एलाइनमेंट और व्हील बैलेंसिंग के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे और ये जानेंगे कि ये क्यों इतने इंपॉर्टेंट हैं हमारी कार की परफॉर्मेंस के लिए और इनको कैसे identify करा जाए, इनको कैसे ठीक कराया कराया जाए और कितने इंटरवल में यूजुअली हमें व्हील एलाइनमेंट और व्हील बैलेंसिंग करनी चाहिए। तो इसके बारे में बात करेंगे और दोनों के बीच में डिफरेंसेस भी। तो सबसे पहले आते हैं डिफरेंसेस के बारे में कि ये दोनों चीज़ें सेम हैं या अलग हैं। तो ये टोटली डिफरेंट हैं, दोनों व्हील से जुड़ी ज़रूर हैं लेकिन ये टोटली डिफरेंट है। इनके एडजस्टमेंट के तरीके अलग हैं, इनको इनकी डायग्नोसिस बिल्कुल अलग है और इनके इम्पैक्ट भी अलग अलग होते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें व्हील एलाइनमेंट की, तो मैं आपको इस टॉय कार कार की मदद से थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। तो हमारी कार के जो फ्रंट टायर्स हैं खासकर, ये हमारी स्टीयरिंग से जुड़े रहते हैं और यही डिसाइड करते हैं कि हम कार को किस डायरेक्शन में लेके जाएं। तो इनको सेट किया जाता है, प्रॉपर एंगल पे सेट किया जाता है, तभी ये कार को एक आ, सही तरह से मनूवर कराने में हेल्प करते हैं और रोड से रिक्वायर्ड कांटेक्ट बनाते हैं। और उस आ, उस प्रॉपर एंगल पे ना होने की वजह से, मतलब अगर ये हल्का सा भी अपनी सेंट्रल पोजीशन में रखने के बाद आउटवर्ड या इनवर्ड टिल्टेड है, राइट या लेफ्ट टिल्टेड है या आउटवर्ड इनवर्ड किसी भी डायरेक्शन में टिल्टेड हैं, थोड़े से मुड़े हैं, तो उससे अलाइनमेंट आउट बोलते हैं। तो इनको सही करना ज़रूरी हो जाता है, आ, तो उसी को व्हील एलाइनमेंट बोलते हैं। व्हील एलाइनमेंट को अगर आ, देखा जाए तो हम खुद भी इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं कि व्हील एलाइनमेंट आउट है। इसके तीन चार तरीके हैं। पहला ये है कि जब हम कार एक डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं, मतलब स्ट्रेट जा रही है, हम ना राइट जा रहे हैं ना लेफ्ट जा रहे हैं, सीधी चल रही है कार, और अगर हम स्टीयरिंग को थोड़ा सा भी छोड़ें तो कार एक साइड में आ, भागने की कोशिश करेगी। तो डायरेक्शन थोड़ा सा चेंज आपको महसूस होगा, वो राइट हो सकता है या लेफ्ट हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। बिना आपके टर्न करे अगर कार किसी भी डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रही है तो उस केस में अलाइनमेंट आउट है, तो आपको आ, वो इमीडिएटली अलाइनमेंट उसकी सेट करवानी है। सेकंड है, अगर आपको स्टीयरिंग में काफ़ी वाइब्रेशंस फील होती हैं ड्राइव करते टाइम, तो उसका भी आ, ये मतलब हो सकता है कि अलाइनमेंट आउट है। आ, ऐसे टाइम पर भी आपको जाके अपनी कार की अलाइनमेंट करवानी है। और थर्ड है, जो आपके कार के टायर्स हैं, ये अगर आप नोटिस करते हैं किसी भी टाइम ये इवनली वेयर आउट नहीं हो रहे, मतलब एक साइड में टायर ज़्यादा घिस रहे, मतलब आ, अंदर की साइड या फिर बाहर की साइड थोड़े ज़्यादा घिस रहे हैं और दूसरे साइड में कम घिस रहे हैं, तो वो भी अलाइनमेंट आउट होने की वजह से है। क्योंकि नॉर्मली जब आ, सारे टायर्स अलाइंड होंगे तो इक्वली घिसेंगे, वो बीच में भी उतने ही घिसेंगे, साइड में भी उतने ही घिसेंगे, तो टायर इवनली घिसेंगे और उनकी लाइफ भी लंबी होगी। तो अगर आपको दिखे कि ये इवनली नहीं घिस रहे, कि कोई साइड है जो ज़्यादा घिस रहा है, तो वो भी अलाइनमेंट आउट होने की वजह से हो सकता है। तो ये सारे इंडिकेटर्स हैं जिनसे आपको पता चल सकता है कि अलाइनमेंट आउट है कार की। तो आप जानते हैं कि ऐसा होता क्यों है, alignment आउट होने के रीजंस क्या हैं। तो सबसे जो कॉमन रीज़न है वो अनफॉर्चुनेटली हमारी इंडियन रोड्स की ही वजह से है, क्योंकि रोड्स हर जगह प्रॉपरली नहीं होते। कहीं गड्ढा आ गया, आपने स्पीड में गड्ढे में से कार निकाल ली या स्पीड ब्रेकर में से आपने एकदम स्पीड में से गाड़ी निकाली, तो उसकी वजह से alignment आउट हो सकता है, या सस्पेंशन प्रॉपरली एडजस्टेड नहीं थे उसकी वजह से alignment आउट हो जाता है। तो ये कभी भी हो सकता है। तो अब आ, इसको कब कब हम ठीक कराएँ, मतलब कब कब हम alignment चेक कराएँ और alignment को हम आ, सही कराएँ। तो पहले तो अगर आपको इनमें से कोई भी इंडिकेटर दिखता है, चाहे वो आपकी कार का आ, टायर्स का वॉर्न आउट होना हो या फिर आ, कोई भी दूसरे जो इंडिकेटर्स थे उनमें से कुछ भी आप नोटिस करते हैं तो आप alignment जाके ठीक करा लें अपनी कार की। सेकंड है, आ, आप साल में एटलीस्ट एक बार तो कराएँ। जब आप अपनी कार की सर्विस कराते हैं तब alignment अपनी कार का चेक कराएँ, और उसी टाइम पे वो एक बार भी कराएँगे और बाकी अगर पूरा साल सही चल रहा है तो एक बार कराने से आ, आपको पीस ऑफ माइंड मिलेगा कि हाँ alignment मेरी कार की सही है। अब अगर हम alignment को सही नहीं करते और हम या तो नोटिस नहीं कर पाते, हमें कोई भी ऐसा इंडिकेटर नहीं मिलता जिससे हम समझ पाएँ कि alignment आउट है, या हम इग्नोर कर देते हैं, तो उससे नुकसान क्या होंगे। सबसे पहला नुकसान, जैसा मैंने आपको बताया कि आपके कार के जो टायर्स हैं वो अनइवनली घिसेंगे, आ, अंदर की साइड या बाहर की साइड कोई एक साइड ज़्यादा घिस रही होगी तो ऑब्वियस सी बात है उन टायर्स की लाइफ बहुत कम हो जाएगी। जहां आप उन टायर्स को पाँच से सात साल या दस साल जितना भी वो टायर्स की क्वालिटी के हिसाब से चला सकते थे, अब उनकी लाइफ उससे काफ़ी कम हो जाएगी। इससे एक रिस्क भी पोज होगा, क्योंकि अगर अनइवन मान लो अंदर की साइड टायर ज़्यादा घिसा है, बाहर में आपको बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, तो आपको पता नहीं रहेगा और आप उसको ड्राइव करते जाएंगे और कभी हाई स्पीड्स पे अगर आप उसको लेके जाते हो तो टायर फट जाएगा, तो काफ़ी मेजर एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो वो एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट इसका रहेगा। और थर्ड जो होगा, आपकी कार की बैलेंसिंग ख़राब हो जाएगी। कहीं ना कहीं ये आपकी फ्यूल एफिशिएंसी को भी इम्पैक्ट करेगा, क्योंकि आपको एक एडिशनल फ्रिक्शन देखने को मिलेगी रोड से इस केस में, जिसके लिए engine को एक्स्ट्रा वर्क करके एक्स्ट्रा फ्यूल बर्न करना पड़ेगा, तो वो भी एक इसका इम्पैक्ट है। तो कहीं ना कहीं ये काफ़ी तरीके से काफ़ी तरह से आपको नुकसान दे सकती है। तो alignment को इग्नोर ना करें, इसको सही कराने की कॉस्ट बहुत ही मिनिमल है, मतलब लगभग कोई भी कार हो 300 से 500 के बीच में alignment हो जाती है, उससे ज़्यादा इसमें नहीं लगता। तो इससे एक बार आप alignment ज़रूर चेक करा लें। सेकंड हम आते हैं व्हील बैलेंसिंग पे। व्हील बैलेंसिंग क्या है? अगेन ये व्हील alignment के काफ़ी सिमिलर साउंड करता है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है और इसको डिटेक्ट करना भी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है कंपेयर टू व्हील एलाइनमेंट। सबसे पहले जानते हैं कि ये होता क्या है। आपके कार के जो टायर है वो नॉर्मली एक ही साइज़ के टायर होते हैं, ठीक है। तो जनरली जितने भी टायर होंगे आगे पीछे सबका एक वेट रहता है, तो उस वेट को बैलेंस वे में रखना उसको व्हील बैलेंसिंग बोलते हैं, ताकि वो वेट इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जो आपका व्हील बेस है उसके अराउंड, उसी को व्हील बैलेंसिंग कहते हैं। अब इस चीज़ में इसमें कई बार प्रॉब्लम हो जाती है कि किसी एक साइड में वेट थोड़ा ज़्यादा रहता है और किसी साइड में वेट थोड़ा आ, कम हो सकता है, तो अनइवन होता है, तो उससे व्हील बैलेंसिंग आउट बोलते हैं। तो उससे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अब इसे डिटेक्ट कैसे करें? अनफॉर्चुनेटली इसके बहुत ही ईजी वे में डिटेक्ट करने के कोई ख़ास हमारे पास तरीके हैं नहीं कंपेयर टू व्हील अलाइनमेंट। वो ईजिली हमें खुद से पता चल जाता है। लेकिन इसका जो सबसे कॉमन इंडिकेशन है वो है कि हमारी कार थोड़ा वाइब्रेट करने लग जाएगी, ओवरऑल कार में वाइब्रेशंस आपको फील होंगी, तो उसे व्हील बैलेंसिंग आउट मतलब हम कह सकते हैं। तो इसे ठीक कराना भी थोड़ा सा डिफरेंट है कंपेयर टू व्हील अलाइनमेंट। तो इसमें क्या होता है कि सारे व्हील्स को बाहर निकाला जाता है, तो इसे ठीक करने के लिए प्रॉपर मशीन्स का भी यूज़ किया जाता है। चारों टायर्स को आ, निकाल के one by one wheel balancing machine पे माउंट करते हैं और उस पर उनका वेट वगैरह चेक करते हैं और आप देखेंगे कि वो कुछ पिन्स वगैरह इंसर्ट करते हैं सो दैट वो वेट व्हील में इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो और फिर आ, उनको आपस में कंपेयर करते हैं कि चारों जो व्हील्स हैं उनके वेट डिस्ट्रीब्यूशन एक जैसा है। तो जब सारे व्हील्स को निकाला जाता है फिर उनको अच्छे से चेक करके फिर वापस माउंट किया जाता है, तो उससे व्हील बैलेंसिंग हमारी ठीक होती है। व्हील अलाइनमेंट में ऐसा नहीं था, व्हील अलाइनमेंट में व्हील लगे ही रहते हैं और उसके आ, लगे रखने के बाद ही अलाइनमेंट सेट होती है, क्योंकि वो इंस्टॉल्ड व्हील्स पे होती है, व्हील्स के एंगल को सेट करने के लिए की जाती है, तो इसलिए उसमें व्हील्स को निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन बैलेंसिंग में सारे व्हील्स को निकाल के फिर वापस लगाया जाता है। तो अब ये व्हील बैलेंसिंग आपको कब करानी चाहिए? जनरली जब भी आप व्हील अलाइनमेंट करा रहे हैं उसके साथ उसी टाइम पे व्हील बैलेंसिंग भी कराएं, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जनरली एक ही वर्कशॉप पे हो जाती है। जहाँ भी जो भी व्हील बैलेंसिंग करता है व्हील अलाइनमेंट भी वही करता है, तो वो करना चाहिए फर्स्ट। सेकंड जो है, अगर आप कभी भी कार का टायर चेंज कर रहे हैं, चाहे कोई आप एक टायर चेंज कर रहे हो या फिर उससे ज़्यादा टायर्स चेंज कर रहे हो, उस टाइम पे भी आप व्हील बैलेंसिंग कराएँ, क्योंकि अब मान लो एक ही टायर चेंज कर रहे हैं, बाकी टायर्स लगे हुए हैं, वो एक पर्टिकुलर वे में बैलेंस लगा रखे थे, अब एक नया टायर लग रहा है तो इसकी बैलेंसिंग थोड़ी डिफरेंट हो सकती है। तो उसी टाइम पे सारे टायर्स की बैलेंसिंग करके उनको मैच करके वापस लगाना चाहिए और उस साथ ही में व्हील अलाइनमेंट भी कर देनी चाहिए। तो अगेन इससे आपकी कार की स्टेबिलिटी बढ़ी रहेगी। जब कार बैलेंस रहेगी तो वो ज़्यादा स्टेबल रहेगी, वो अच्छा परफॉर्म करेगी, ब्रेकिंग के टाइम पे कम डिस्टेंस पे जाके रुकेगी। लेकिन अगर बैलेंसिंग आउट होगी तो आपको अगेन कई सारे इश्यूज़ देखने को मिलेंगे, कार का बैलेंस ख़राब हो जाएगा, आपकी हैंडलिंग में इम्पैक्ट हो सकता है और इवन इवनली आपकी सेफ्टी को भी इम्पैक्ट करेगा। तो ये दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली होनी बहुत ज़रूरी हैं। आ, तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए ऐसे ही टेक्निकल इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो इसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।